हेलो फ्रेंड्स, आज हर किसी के पास टाइंग की कमी है हमारे पास बहुत सारे सोर्सिज हैं, चारो तरफ से ग्यान बरस रहा है लेकिन उसे पढ़ने और समयने का समय नहीं है इसलिए बड़ी-बड़ी कहानिया या बड़ी-बड़ी किताबें उनको पढ़के समयना जीवन में उतारना बहुत मुश्किल है इसी चीज को मद्दे नजर रखते हुए हम छोटे-छोटे विचार आपके लिए लेके आए हैं जो कि किसी भी इंसान की जिन्दगी को और इससे अर्ष तक मुझा सकते हैं वाई ये शिरू करते हैं उच साकारात्वक विचार जीवन में किसी चीज को पाना और उसकी इच्छा रखने में बहुत फरक होता है जिस दिन हम पूरी गंबीरता से अपनी च्छाओं को पूरा करने की ठान लेते हैं उस दिन से हर नामुम्किन काम भी मुम्किन होने लगता है खुद पर भरोसा रखने वाले जानते हैं कि इस दुनिया में कोई भी काम नामुम्किन नहीं होता अपनी काबलियत और जोश के दम पर हम अपने हर कारिया को मुम्किन बना सकते हैं हमारी सोच पर किसी तरह की कोई रोक नहीं है इसलिए हमेशा बड़ाई सोचना चाहिए क्योंकि बड़ी सोच के दम पर ही हम वो सब कुछ हासिल कर सकते हैं जिसके बारे में आज तक हमने कभी सपने में भी नहीं सोचा यह सच है कि कोई भी इंसान हर दिन सब कुछ अच्छा नहीं कर सकता लेकिन इस बात से भी इंकार नहीं किया जा सकता कि हम एक ना एक दिन ज़रूर बहुत कुछ अच्छा कर सकते हैं जिन्दगी में कुछ अनूठा करके यदि जमाने में अलग पेचान बनानी है तो हमें कभी भीड का इसा नहीं बनना चाहिए क्योंकि भीड में अच्छे लोग नहीं होते और अच्छे लोगों की कभी भीड नहीं होते इस दुनिया में नामुम्किन कुछ भी नहीं होता ये नामुम्किन शब हमारे अपने दिमाग की ही उपज़ है एक बार यदि इस डर को अपने मन से निकाल दिया जाए तो हम बहुत सारे कृश्में असानी से कर सकते हैं जब तक हम अपनी कमजोर मानसिक्ता वली धार्णा को नहीं बदलते उस समय तक हमें अपना हर कारय नामुम्किन दिखाई देता है सोच बदलने के साथ ही हम अपनी तकदीर के साथ जमाने की तस्वीर को भी बदल सकते हैं जो लोग अपनी साकारात्मक्त सोच के साथ सारी शक्तियों को जगाने में काम्याब हो जाते हैं वो जमाने की दशात और दिशात दोनों ही बदल सकते हैं एक छोटी सी चीटी अपने जनून के दम पर अपने हर लक्षे को हासिल कर लेती है हम तो इंसान हैं, हमारे पास बुद्धी और क्यान का ख़जाना है हमें तो किसी भी कारे को मुम्किन बनाने में कभी कोई परिशानी नहीं होनी चाहिए जो कुछ आई तक नहीं हुआ, वो हमें नामुम्किन लगता है लेकिन जैसे ही कोई व्यक्ति किसी शेतर में कुछ क्रिश्मे करता है तो फिर अनेक लोग उसका भी रिकार्ड तोड़ने में देर नहीं लगाते हमें अपने जीवन में एक बाद सदर याद रखनी चाहिए कि प्रबु ने हम सभी को एक जैसा बनाया है इसलिए अगर दूसरा कोई भी व्यक्ति किसी खास काम को कर सकता है तो हम भी उससे अच्छा करने की शमता रखते हैं पक्षियों का घोंसला बेशक कितनी बाद गिर का टूट जाए लेकिन वो हिम्मत और होसले से उससे फिर बनाने लगते हैं हम तो इंसान हैं हर नामुम्किन काम को मुम्किन क्यों नहीं बना सकते आने वले कल के बारे में कोई कुछ नहीं जानता इसलिए उससे डरने की जरूरत नहीं होते हम यदि अपना सारा ध्यान वर्तमान में लगा दें तो हमारा बुविश्य खुद बाखुद ही सवरने लगेगा पानी को अगर सही ढंक से उबाल दिया जाए तो वो अपनी भाब यानि स्टीम के दम पर रेल गाड़ी को खीच कर हजारों मील तक ले जाता है हमारे अंदर तो खुण है एक बार उसे उबाल करतो देखो फिर जीवन में सब कुछ मुम्किन नहीं लगेगा हमारे अंदर सोचने की आसीन शक्ति है लेकिन फिर भी हरानगी की बात ये है कि हमने अभी तक बहुत सारी ऐसी बातों के बारे में कभी सोचा ही नहीं जिन के बारे में सोच कर हम असानी से अपनी जिंदगी को काम्याबी की बुलंदियों तक ले जा सकते है दोस्तों आपको हमारे ये विचार कैसे लगे हम उमीद करते हैं कि ये छोटे छोटे विचार आपकी जिन्दगी में बहुत बड़े बदलाव ला पाएंगे आपका सपना कोई भी हो अगर इस तरह के छोटे विचारों को हम अपनी जिन्दगी में अमल में लाना शुरू करते हैं तो यही बात पकी है कि आज के बाद हर चीज जो भी तक नमुम्किन लगती थी वो मुम्किन हो जाएगी धन्यवाद करते हैं